तो हेलो गाईज आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे 6 मोशन के बारे में जो कि शिप पे अपलाय होते हैं just because of wind की वज़े से मतलब हवा की वज़े से दूसरा है current की वज़े से जो कि पानी में रहता है अंदर current रहता है उसकी वज़े से third वाला है waves की वज़े से जो कि आपने समंदर के लहरे देखियों की इन तीन चीजों की वज़े से ये सभी motions ship पे apply होते हैं तो पुराने सिफेर इस ने तीन मोशन तो फिल किये हो गए और बाकी के तीम बहुत कम लोगों ने फिल किये हो गए तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखते हैं सभी motions one by one दो घो गोजे फो नौर्मली इस मुवमेंट को बोलते हैं पीचिंग ये आप फ्रिकर सकते हो नौर्मली सबी सी फ्रिस फ्रिकर सकते हैं इसमें कुछ इस-स तरह से रहता है कि जो पानी में वेव् бы उसकी वज़से वेसल कुछ इस तरह से मुवमेंट आपको दिखेगा इस मुवमेंट को बोलते हैं पीशिंग मुवमेंट सो नेक्स्ट हमारा मोशन है रॉलिंग मोशन इसमें वैसल कुछ साइडवेज रॉल होता हुआ दिखेगा और छे के छे मोशन में आपको वेव करन एंड विंड अपलाई जरूर होते हैं तो ये छे के छे मोशन में यही सभी इंपोर्टन तो हम लोग आके बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट मोमेंट की तरफ नेक्स्ट हमारा मोशन है सर्ज जिसको औरते हम लोग सर्जिन ये नॉर्मली आप फिल कर सकते हो पोर्ट वगेरा पे जब आपको करन एंड विंड ओपोजिट टाइरेक्शन में म नेक्स्ट हमारा मोशन है हीव मोशन जिसमें आप देख सकते हो वेसल बिल्कुल आपको स्टेबल देखने मिलेगा लेकिन अंदर से जैसे की ग्रेविटेशनल फोर्स अंदर पुल कर रहा है कुछ इस तरह से वेसल आपको नीचे उपर होते हुए दिखेगा तो यह होता है दूटूब करन्ट नेक्स्ट हमारा मोशन है श्रे मोशन जिसमें आप देख सकते हो वेसल आप लोग उस तरह से मुवमेंट करता हो अदिके का तो यह आप ज्यादा अच्छे से फील नहीं कर पाओगे बद इस वे मोशन में कुछ आपको इस तरह से वेसल फील होगा जिसम इसमें भी आप लोगों को वेसल पे देख सकते हो दोनों ऑपसिट साइट में रहता है जैसे कि करन्ट बाव से पूश कर रहा है एंड वेंड आपको पॉटर से पूश कर रहा है इसकी वजह से आपको कुछ इस टाइप का मोमेंट मिलेगा जिसमें वेवस भी एपलाइस हो है तो यह है हमारे सिम्पल सुशिप्स मोशन तो ऐसे ही नोलज़जबल वीडियो आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे तो डौन फोर्गेट तो सब्सक्रेब मैं चैनल एंड बेल आइकों को प्रेस करना बिल्कुल भी मत बुलिये बिकोज ऐसे ही अपडेट आपको इस चै कर